नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class में। दोस्तों, आज 7 सितंबर को आपके Smile 3.0 homework के तहत कक्षा दसवीं में हिंदी विषय का जो homework आया है, दोस्तों इस homework में जितने भी क्वेश्चंस हैं आपको सभी क्वेश्चंस के मैं आंसर बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास में जो Topic है वो है दोस्तों पद्य भाग। तो देखिए हमारे पास में इसका पहला प्रश्न है, मन की मन ही मांझ रही, ये पंक्तियां कौन किससे कह रहा है? तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपको मैं बताता हूँ। दोस्तों तो आप देखिए हमारे पास में पहले प्रश्न का उत्तर ये है कि कृष्ण जो हैं वो गोपियों को अकेला छोड़कर चले गए थे। वे गोपियों से मिलने आने की बजाय उनके लिए योग संदेश भेज दिए। गोपियां अपने मन की बात उन्हें नहीं बता पाई, वह कृष्ण के सामने अपना प्रेम है वो प्रकट नहीं कर पाई, अतः उनकी मन की बात है वो मन में रह गई। तो दोस्तों आप जानते हैं कि उद्धव की सहायता से यहाँ पे श्री कृष्ण ने गोपियों के माध्यम से संदेश भेजा था। इसलिए दोस्तों गोपियाँ कहना चाहती है कि हमारी जो मन की व्यथा थी वो मन में रह गई। आगे हमारे पास में दूसरा प्रश्न है, सूरदास अब धीर धरही क्यों मर्यादा ना लही, इन पंक्तियों में मर्यादा शब्द है उसका क्या आशय है? तो दोस्तों यहाँ पे मर्यादा का मतलब है मर्यादा। तो देखिए मैं इसका आपको उत्तर बता देता हूँ। तो देखिए इसका आंसर ये है कि गोपियाँ कृष्ण से है वो प्रेम करती थी, पर जब श्री कृष्ण ने ही उन्हें उद्धव के माध्यम से योग साधना का संदेश भिजवा दिया था, तब उन्हें ऐसा लगा था कि कृष्ण के द्वारा उन्हें त्याग देने से तो उनकी पूरी मर्यादा है वो नष्ट हो गई थी। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है, दूसरे का करेक्ट आंसर है। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों तीसरे प्रश्न की तरफ। तो देखिए तीसरे प्रश्न में आपको कहा है कि हमारे हरी हारिल की लकड़ी, इन पंक्तियों का भावार्थ संक्षिप्त में बताइए। दोस्तों तो इसमें आप देखिए जो गोपियां हैं वो दोस्तों श्री कृष्ण को हारिल पक्षी की लकड़ी के समान मान रही है। तो देखिए गोपियां कहती है कि हे उद्धव, श्री कृष्ण तो हमारे लिए हारिल पक्षी की लकड़ी की तरह हैं। जैसे हारिल पक्षी उड़ते वक्त अपने पैरों में कोई लकड़ी या तिनका थामे रहता है और उसे विश्वास होता है कि ये लकड़ी उसे गिरने नहीं देगी, ठीक उसी प्रकार कृष्ण भी हमारे जीवन के आधार हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों श्री कृष्ण क्या हैं दोस्तों, गोपियों के लिए हरी हारिल की लकड़ी हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, हमारे पास में चौथा प्रश्न आता है, पद्यांश में आए हुए व्याधि शब्द का अर्थ बताइए। दोस्तों आप सुनते होंगे कि हमारी क्या व्याधि आ गई, यानी कि यहाँ पे दोस्तों इसका मतलब ये होता है कि हमारे क्या आ गया, रोग आ गया या फिर पीड़ा आ गई। तो ये क्या है दोस्तों, व्याधि शब्द का भावार्थ है, व्याधि शब्द का अर्थ है। आगे चलते हैं दोस्तों, हमारे पास में इस पेपर का पांचवा प्रश्न आता है, हरि है राजनीति पढ़ाए, इन पंक्तियों का क्या आशय है? तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए हरि है आप राजनीति पढ़ाए, इसका मतलब ये है कि गोपियों ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि श्री कृष्ण ने सीधी सरल बातें ना करके रहस्यात्मक ढंग से उद्धव के माध्यम से अपनी बात गोपियों तक पहुंचाई थी।
इसमें आगे बताया गया है कि गोपियों का यह कथन कि हरि अब राजनीति पढ़ाए कहीं ना कहीं आज की भ्रष्ट राजनीति को परिभाषित करता है। यानी कि दोस्तों, श्री कृष्ण ने क्या किया था, बहुत ही चालाकी की थी, खुद ना आकर के उद्धव के माध्यम से अपना संदेश पहुंचवाया था। इसलिए दोस्तों गोपियां श्री कृष्ण को राजनीति मान रही है, यानी कि वो राजनीति इस बात को ठहरा रही है। दोस्तों तो इस प्रकार से आज आपके 7 सितंबर का जो homework था कक्षा 10वीं हिंदी का, वो मैंने आपको बताया। दोस्तों यदि आपको मेरे क्वेश्चन आंसर पसंद आए हों तो इस वीडियो को लाइक कर देवें, चैनल को सब्सक्राइब कर देवें। दोस्तों हम मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।